इसके लेटिस्ट एपिसोड में श्वेता बच्चन ने अपने और अभिशेख से जुड़े बच्चपन के किस्से का जिक्र किया है जहाँ अभिशेख बच्चन को लेकर कि श्वेता ने एक किस्सा सुनाया बताया कि कैसे उनके बीच में बहस होई और इस बहस की वज़स से अभिशेख ने उनके साथ एक बुरी हरकत कर दी थी दरहसल अभिशेख और श्वेता तब बहुत चोटे थे तब श्वेता बच्चन ने बताया कि हमारे बीच में जगरा हुआ था रात को मम्मे पापा बाहर थी हमारे बीच में किसी चीज को लेकर बहस हो रही थी मुझे नहीं पता कि ये उसे कैची कहां से मिली कैसे मिली लेकिन उसने मेरे बाल पकड़ कर काट दिये और मुझे उसी कटे हुए बाल के साथ स्कूल जाना पड़ा बाद में श्वेता ये भी बताती है कि कैसे जया बच्चन हर सुभा स्कूल जाने से पहले उनके बाल बनाया करती थी उन्होंने नव्या नवेली नंदा से कहा कि नानी हर सुभा स्कूल जाने से पहले मेरे बाल बनाती मेरे सर पर कं़ई गड़ा-गड़ा कर बाल बान्धती बार-बार कहती सीधे बैठो सीधे बैठो हर बालों को कसकर बानती थी और फिर लूप हीर स्टाइल भी किया करती थी इस तरीके से श्वायता बच्चन ने बताया कि आखिर उनका बचपन कैसे भीता और कैसे अब श्रीक उन्हें हर बात पर पर परिशान किया करते थे